अगली खबर में बात करते हैं कानपूर की जहां जनपत में बिलहौर थाना छीट के धाका पुर्वग ऑनिवासी बबलू दुबे का 30 वर्सी पुति सरत दुबे सोमवार साम बिलहौर इस सित अपनी दुकान से घर पहुचने के बाद खेतों की तरफ अपनी फसल को देखने क लिए जा रहा था तभी वहां पहले से मौझूद सरत के परिवारिक पिता पुत्र जयांध हुआ सिमांसु ने उसके ऊपर तमंचे से फायर कर दिया बोली की आवास सुनकर आसपास की खेतों में मौझूद किसानों को आता देख दोनों पिता पुत्र मौके से भाग निकल वही सीने में गोली लगने से युवक गन भी रूप से घायल हो गया सूचना पर पहुचे परिवारी जन आनन फानन में व्यूवक को सीस्टी लेकर पहुचे जहां डॉक्टरों ने उसे म्रत खोसित कर दिया वहीं सूचना पर पहुची पुलिस ने घटना की जांच परताल सुरू की दोनों व्यक्ति को गाउं की लोगों के द्वारा चोटे पहुचाई गई है और वर्तमान में उनका इलाज होस्पिटल में चल रहा है प्रगर्ण में जो परिवारी जन के द्वारा तहरीर दी गई थी उसमें थाना बिलोर पर सुसंगा धाराओं में अभ्योग पंजिकरित कर अग्रिव कारवाई की जा रही है मिर्तक को पोस्पोर्टम परिक्षर हेतू मोचली रवाना कर दिया जा चुका है सर्व सुविधायोग नेशनल होस्पिटल समान तिराहा रीवा में अब कैंसर का सफल उप्चार और आपरेशन की सुविधा उपलप्त है हमारे यहां मिल रहा है आयश्मान भारत निरामे योजना का लाब आयश्मान जन आरो के योजना के तहट सभी प्रकार के मेडिक्लेम की सुविधा उपलप्त है हमारे यहां लेजर कैंसर, अस्थी रोप, एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोप का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अबरीवा के नैशनल हस्पिताल में उपलप्त है नैशनल हस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेज पतेल के द्वारा उपलप्त करवाई जा रही हैं सभी सुविधाएं आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाइल नंबर 96912885600 या फिर संपर्क करें 7566831551 पर हमारा पता है नैशनल हस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करें 07662359974 या फिर संपर्क करें 86028859900 पर